नमस्कार, झारखंड की खबरों में आप सबों का स्वागत है। आइए जानते हैं आज की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि खबरों का अपडेट आपको मिलता रहे। बढ़ते हैं खबरों की ओर।
प्रधानमंत्री मोदी ने विभागों में समन्वय न होने के नुकसान गिनाए, बोले प्रगति पथ पर ले जाएगा पीएम गति शक्ति। प्रधानमंत्री Narendra Modi multi modal connectivity के लिए एक राष्ट्रीय मास्टर प्लान पीएम गति शक्ति का शुभारंभ किया। पीएम मोदी देश के बुनियादी ढांचे के परिदृश्य के परिवर्तन की दिशा में एक सौ लाख करोड़ की योजनाओं को हरी झंडी दिखाने के लिए प्रगति मैदान पहुंचे। यह रेल और सड़क सहित सोलह मंत्रालयों को जोड़ने वाला डिजिटल प्लेटफॉर्म है, जिसके जरिए लाखों करोड़ों की योजनाओं को पूरी रफ्तार से लागू करने में मदद मिलेगी। इस दौरान पीएम मोदी ने अपना संबोधन भी दिया। उन्होंने कहा कि देश के किसानों और मछुआरों की आय बढ़ाने के लिए प्रोसेसिंग से जुड़े इंफ्रास्ट्रक्चर को भी तेजी से विस्तार किया जा रहा है। दो हज़ार चौदह में देश में सिर्फ दो मेगा फूड पार्क्स थे, आज देश में उन्नीस मेगा फूड पार्क्स काम कर रहे हैं। अब इनकी संख्या चालीस से अधिक तक पहुंचाने का लक्ष्य है। पीएम मोदी ने कहा, दो हज़ार चौदह के पहले पांच सालों में सिर्फ साठ पंचायतों को ही ऑप्टिकल फाइबर से जोड़ा जा सका था। बीते सात वर्षों में हमने डेढ़ लाख से अधिक ग्राम पंचायतों को ऑप्टिकल फाइबर से कनेक्ट कर दिया है। पीएम ने आगे यह भी कहा कि दो हज़ार चौदह के पहले लगभग दो हज़ार पचास किलोमीटर ट्रैक पर ही मेट्रो चल रही थी। आज सात सौ किलोमीटर तक मेट्रो का विस्तार हो चुका है और एक हज़ार किलोमीटर नई मेट्रो रूट पर काम भी चल रहा है। उन्होंने आगे यह भी कहा कि दो हज़ार चौदह के पहले के पाँच सालों में सिर्फ उन्नीस सौ किलोमीटर रेल लाइनों का दोहरीकरण हुआ था। बीते सात वर्षों में हमने नौ हज़ार किलोमीटर से ज़्यादा रेल लाइनों की डबलिंग की है। दो हज़ार से ज़्यादा पहले के पाँच सालों में सिर्फ तीन हज़ार किलोमीटर रेलवे का बिजलीकरण हुआ था। बीते बीते सात सालों में हमने चौबीस हज़ार किलोमीटर से भी अधिक रेलवे ट्रैक का बिजलीकरण किया है।
इसके साथ साथ कई महत्वपूर्ण बातें भी कही।
पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह की तबीयत बिगड़ी, बुखार और कमजोरी की शिकायत के बाद ए आई I am S Delhi में भर्ती। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह की तबीयत खराब हो गई। उन्हें बुखार और कमजोर की शिकायत के बाद दिल्ली के ए आई I am S अस्पताल में भर्ती कराया गया है। अठासी साल के डॉक्टर सिंह का इलाज ए आई I am S के सी एन टावर में किया जा रहा है। मनमोहन की जांच के लिए दिल्ली ए आई I am S में एक मेडिकल बोर्ड का गठन किया जा रहा है। इसे वहां के डॉक्टर रणदीप गुलेरिया हेड करेंगे। मनमोहन सिंह इस साल उन्नीस अप्रैल को कोरोना वायरस से भी संक्रमित हो गए थे। उन्हें एम्स में भर्ती कराया गया था। दस दिन बाद उन्हें अस्पताल से छुट्टी मिली थी। आप सबको बता दूं कि डॉक्टर मनमोहन सिंह को शुगर की भी बीमारी है। उनकी दो बाईपास सर्जरी भी हो चुकी है। पहली सर्जरी उन्नीस सौ नब्बे में ब्रिटेन में हुई थी, जबकि दो हज़ार नौ में एम्स में उनकी दूसरी बाईपास सर्जरी की गई थी। पिछले साल एक दवा के कारण रिएक्शन और बुखार होने के बाद भी मनमोहन सिंह को एम्स में भर्ती कराया गया था।
ड्रग्स केस में आर्यन खान को नहीं मिली जमानत, अब आज होगी केस की सुनवाई। मुंबई में चल रहे हाई प्रोफाइल रेव पार्टी में पकड़े गए शाहरुख खान के बेटे आर्यन की जमानत याचिका पर सुनवाई टल गई है। अब इस मामले में गुरुवार दोपहर बारह बजे सुनवाई होगी। इससे पहले बुधवार को कोर्ट में हुई सुनवाई में एन सी बी ने अपना पक्ष रखते हुए आर्यन खान की जमानत याचिका का विरोध किया। एजेंसी ने दावा किया है कि आर्यन के तार इंटरनेशनल ड्रग्स सिंडिकेट से जुड़े हैं, जिसमें आर्यन समेत कई और लोग भी शामिल हैं, जिनकी जांच कराना अभी बाकी है। एन सी बी ने कहा कि इस केस में शामिल विदेशी आरोपियों की जांच करने के लिए विदेश मंत्रालय से अप्रोच किया गया है। बताते चले कि नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने दो अक्टूबर को मुंबई में चल रही एक हाई प्रोफाइल रेव पार्टी पर रेड की थी, जिसके बाद आठ लोगों को हिरासत में ले लिया गया था। तीन अक्टूबर शाम तक इन सभी से पूछताछ की गई, जिसके बाद सभी आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया। इनमें शाहरुख खान का बेटा आर्यन भी शामिल था। भारत और न्यूजीलैंड मैच से संकट टला। बी सी सी आई को जो होटल चाहिए था, I A S ने वह अपनी शादी के लिए बुक किया, मुश्किल से छोड़ने को राजी हुए। झारखंड की राजधानी रांची में उन्नीस नवंबर को होने वाले भारत और न्यूजीलैंड के टी ट्वेंटी मैच से संकट टल गया है। एक शादी की वजह से इस मैच पर पैच फंस गया था। हुआ ये था कि दोनों टीमों को जिस होटल में ठहरना था, वहां एक शादी में आने वाले मेहमानों के लिए पहले से कमरे बुक थे। शादी भी आई ए एस अफसर की थी, उन्होंने बुकिंग छोड़ने से इनकार कर दिया। कोरोना के बायो बबल के सख्त नियमों की वजह से Indian cricket board B C C I परेशान भी हो गया। मामला इतना बढ़ा कि बी सी सी आई ने मैच को दूसरी जगह शिफ्ट करने की धमकी तक दे दी। बता दें कि सरकार के दखल देने पर अफसर राजी हुआ। अब जो है इससे तय हो गया कि दो साल बाद रांची में होने वाला अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच शादी की वजह से नहीं टलेगा। आप सबको पूरा मामला बता देता हूं कि बिहार केडर के एक आई ए एस अधिकारी ने उन्नीस और बीस नवंबर को होटल में चालीस पैंतालीस कमरे की बुकिंग कराई थी। इसी दौरान मैच भी होना है। बी सी सी आई अपने स्टैंडर्ड के हिसाब से दूसरे होटल में जाने को तैयार नहीं था। उसका कहना था कि हम खिलाड़ियों को बायो बबल से बाहर निकालने की अनुमति नहीं देते हैं। रेडिसन ब्लू को छोड़कर दूसरे होटल में बायो बबल बनाना मुश्किल है। ऐसे में बी सी सी आई ने मैच को दूसरे जगह शिफ्ट करने की धमकी तक दे दी। पहले आई ए एस अफसर अपनी बुकिंग कैंसिल करने को तैयार नहीं थे, लेकिन सरकार की गुजारिश के बाद वे अपनी बारातियों को दूसरी जगह शिफ्ट करने पर राजी हो गए। रांची के रिम्स मेडिकल कॉलेज में मारपीट करने वाले अठारह छात्रों को हॉस्टल से निकाला गया। पिछले महीने चार सितंबर को रिम्स मेडिकल कॉलेज के हॉस्टल में जूनियर और सीनियर छात्रों के बीच जमकर हुई मारपीट की घटना के बाद रिम्स प्रबंधन ने अठारह छात्रों को हॉस्टल से निकालने का आदेश जारी कर दिया। इन सभी छात्रों पर डिसिप्लिनरी एक्ट के तहत कार्रवाई की गई है। सभी छात्रों को इसी माह हॉस्टल खाली करने के लिए कहा गया है। साथ ही हॉस्टल के वार्डन को निर्देश दिया गया है कि छात्रों को खाली कराने के साथ ही इसकी सूचना डी एन को दी जाए। इनमें पांच छात्रों को एक वर्ष के लिए निकाला गया है, जबकि तेरह छात्रों को तीन महीने के लिए हॉस्टल से निष्कासित किया गया है। प्रबंधन के अनुसार दो हज़ार उन्नीस बैच के छात्र और सीनियर छात्रों में कुछ बात को लेकर हंगामा हुआ था।
स्टूडेंट वेलफेयर के डॉक्टर हिरेन बेरवा ने बताया कि रैगिंग की बात गलत है, रैगिंग की कोई घटना हुई नहीं थी, यह सिर्फ छात्रों के बीच आपस में मारपीट की घटना है। जबकि घटना वाले दिन जूनियर छात्रों ने रैगिंग का आरोप लगाया था, लेकिन जांच में इस बात की पुष्टि नहीं की गई। साथ ही रैगिंग की बात को लेकर ही प्रबंधन ने जांच कमेटी भी गठित की थी। इसकी रिपोर्ट आने के एक माह के बाद यह कार्रवाई की गई है। मानसून की विदाई के साथ गिरने लगा झारखंड का पारा, रांची के अधिकतम तापमान में दो डिग्री सेल्सियस की आ सकती है गिरावट। मानसून की विदाई के साथ ही अब तापमान में गिरावट के संकेत मिल रहे हैं। रांची के अधिकतम तापमान में अगले दो से तीन दिनों में दो डिग्री सेल्सियस की कमी होने की संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार अंडमान समुद्र और बंगाल की खाड़ी में एक कम दबाव का चक्रवाती क्षेत्र बना हुआ है। इसके कारण अंडमान समुद्र से सटे पूर्व मध्य बंगाल की खाड़ी में एक कम दबाव का क्षेत्र बना हुआ है। इसके अगले चौबीस घंटे में उत्तर और उत्तर पश्चिम की तरफ बढ़ने की संभावना है। इसके कारण गुरुवार से शनिवार तक बारिश की संभावना है। शनिवार को रांची में मेघगर्जन और वज्रपात की संभावना को देखते हुए मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। दक्षिण पूर्व और मध्य झारखंड में बन रही है बारिश की संभावना, इसका असर झारखंड में देखने को मिलेगा। इसके कारण गुरुवार को राज्य के मध्य, उत्तर पूर्वी और दक्षिण पूर्वी जिलों में हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश की संभावना है। झारखंड के सी एम हेमंत सोरेन को राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव में शामिल होने के लिए छत्तीसगढ़ आने का मिला निमंत्रण। झारखंड के सी एम हेमंत सोरेन को छत्तीसगढ़ सी एम भूपेश बघेल ने छत्तीसगढ़ आने का निमंत्रण दिया है। आगामी अट्ठाईस अक्टूबर से एक नवंबर दो हज़ार इक्कीस तक छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा आयोजित राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव दो हज़ार इक्कीस में शामिल होने के लिए आमंत्रण पत्र भेजा। कांके रोड रांची स्थित मुख्यमंत्री आवास कार्यालय में बुधवार को सी एम हेमंत सोरेन से छत्तीसगढ़ शासन के संसदीय सचिव सह विधायक विनोद चंद्रकार ने मुलाकात कर राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव दो हज़ार इक्कीस में शामिल होने के लिए छत्तीसगढ़ सी एम भूपेश बघेल द्वारा भेजे गए आमंत्रण पत्र दिया। इस मौके पर श्री चंद्रकर ने झारखंड सी एम को अवगत कराया कि छत्तीसगढ़ में देश और विश्व के सबसे प्राचीन आदिम सभ्यता आज भी जीवित है। इन सभ्यताओं के संरक्षण तथा उनके मूल स्वरूप को अक्षुण्ण बनाए रखने की दिशा में छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा कार्य किए जा रहे हैं। आदिवासी संस्कृति, लोक नृत्य और लोक संगीत तथा लोक कलाओं को भी बढ़ावा दिया जा रहा है। इसी कड़ी में आगामी अट्ठाईस अक्टूबर से एक नवंबर दो हज़ार इक्कीस तक छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव दो हज़ार इक्कीस का आयोजन किया जा रहा है। झारखंड में नाबालिग गाड़ी चलाते पकड़े गए तो फंसेंगे अभिभावक, कटेगा हैवी चालान, इतना देना होगा जुर्माना, जान लीजिए। दुर्गा पूजा के दौरान यदि नाबालिग बाइक चलाते हुए गड़बड़ी करते पाए गए तो उनके अभिभावकों पर कार्रवाई की जाएगी। इसके लिए पुलिस की ओर से आदेश भी जारी कर दिया गया है। इसमें आयु सीमा अठारह वर्ष या उससे कम निर्धारित की गई है। नाबालिग के पकड़े जाने पर पच्चीस हजार का चालान कटेगा। साथ ही कोविड गाइडलाइंस के उल्लंघन का केस भी दर्ज किया जाएगा। S S P doctor M Tamil Bavan के आदेश पर जिले में टीम का गठन किया गया है, जो नाबालिगों के बाइक या कार चलाने पर कार्रवाई करेगी।
एस एस पी द्वारा जारी निर्देश के अनुसार दुर्गा पूजा के आयोजन के संदर्भ में झारखंड सरकार द्वारा जारी दिशा निर्देशों का पूर्ण तरीके से अनुपालन किया जाना है। जरूरत पड़ने पर ही घर से लोग बाहर निकलें, मास्क जरूर पहनें और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन अवश्य करें। सभी अभिभावकों से एस एस पी ने अनुरोध किया है कि अठारह वर्ष से कम उम्र के बच्चों को मोटरसाइकिल या कार चलाने की अनुमति न दें। जमशेदपुर पुलिस द्वारा सभी चौक चौराहों पर बाइक चेकिंग टीम तैनात की गई है। किसी भी बच्चे द्वारा गलत करने पर उनके अभिभावकों पर भी कानूनी कार्रवाई की जाएगी। झारखंड में असिस्टेंट प्रोफेसर बनने के लिए पी एच डी कब से होगी जरूरी, यू जी सी ने जारी किया संशोधित गजट। विश्वविद्यालय और महाविद्यालय में असिस्टेंट प्रोफेसर की सीधी नियुक्ति में अब पी एच डी डिग्री एक जुलाई दो हज़ार तेईस से अनिवार्य होगी। यू जी सी ने रेगुलेशन दो हज़ार अठारह का संशोधित गजट बारह अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को जारी कर दिया है। यू जी सी रेगुलेशन दो हज़ार अठारह के मुताबिक असिस्टेंट प्रोफेसर की नियुक्ति के लिए पी एच डी की अनिवार्यता एक जुलाई दो हज़ार इक्कीस से निर्धारित की गई थी। कोविड नाइन्टीन को देखते हुए केंद्र के निर्देश पर यू जी सी ने यह निर्णय लिया है। केंद्रीय शिक्षा मंत्री के अनुसार पूर्व में सिर्फ केंद्रीय विश्वविद्यालय में असिस्टेंट प्रोफेसर की नियुक्ति को लेकर यह छूट देने की घोषणा की गई थी, लेकिन बाद में इसे सभी विश्वविद्यालय और कॉलेजों के लिए लागू कर दिया गया है। आई I T Dhanbad में इंजीनियर के लिए वैकेंसी उनतीस अक्टूबर तक कर सकते हैं ऑनलाइन आवेदन। आई I T Dhanbad ने विभिन्न पदों पर वैकेंसी निकाली है। ये पद इंजीनियर्स के लिए हैं। जारी इस विज्ञापन के मुताबिक यह vacancy junior engineer, assistant executive engineer और असिस्टेंट इंजीनियर के पदों के लिए है। इन पदों पर आवेदन करने के लिए उम्मीदवारों की योग्यता पदों के अनुसार डिप्लोमा, बीटेक, बी ए निर्धारित की गई है। इच्छुक उम्मीदवार अपनी योग्यता और अर्हता के अनुसार आवेदन कर सकते हैं। इस संबंध में डिटेल्स जानकारी संस्थान की website W W W dot I I T I S M dot A C dot in पर दी गई है। इसके लिए आवेदन पूरी तरह ऑनलाइन होगा, ऑफलाइन आवेदन की व्यवस्था नहीं की गई है। ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि उनतीस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस है। आई I T Dhanbad में इन पदों पर उम्मीदवारों का चयन लिखित परीक्षा के द्वारा होगा। इच्छुक उम्मीदवार आई I T Dhanbad के आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर आवेदन कर सकते हैं।
दोस्तों, चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि खबरों का अपडेट आपको मिलता रहे। इसके साथ ही आज की खबरों में बस इतना ही। हमें दीजिए इजाजत, नमस्कार।